अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी chicken Shami kabab. इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं कढ़ाई में एक गिलास पानी डालूंगी। इसमें मैं डालूंगी छः सूखी मिर्ची लाल, सात आठ लहसुन, दो तीन टुकड़े अदरक के, एक चम्मच ज़ीरा, दस से पंद्रह काली मिरी, एक चम्मच अक्खी धनिया, दो इलायची, चार पांच लौंग और दो दालचीनी। सब मसाले मैं इसमें डाल दूंगी पानी में। इसमें मैं डालूंगी दो सौ ग्राम चिकन। अब मैं इसमें डालूंगी डेढ़ सौ ग्राम चने की दाल। दाल को मैंने आधा घंटा भिगा कर रखी थी क्योंकि चिकन और दाल एक साथ हमारा गलना चाहिए। अब इसमें डालूंगी नमक। नमक स्वाद के हिसाब से डालूं। अब इसे मैं ढक्कन लगाकर उबाल आने तक के पका लूँगी। इसमें अब उबाल आ चुका है। अब हम इसे ज़रा सा हिलाएंगे और इसका पानी सूखने तक के हमें पकाना है। ये देखिए हमारी दाल गल चुकी है। ये देखिए, अब हम इसे इसका जो पानी है वो सुखा लेंगे। दाल में पानी सूख चुका है। ये देखिए, हमें थोड़ा भी पानी नहीं रखना है इसमें। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। दाल जो है ठंडी हो चुकी है। अब हम इसे पीस लेंगे। कबाब का मसाला तैयार हो चुका है। अब मैं इसके कबाब बना लूँगी। इस साइज़ के हमें बनाना है। सब कबाब को मैं इसी तरह बनाऊंगी।
मैंने अभी दो अंडे ली हूँ, इसमें चुटकी भर नमक डालूंगी और इसे फेंट लूँगी। फ्राई पैन में अब मैं तेल डालकर गरम करने रख दूँगी। कबाब को अब हम अंडे में डुबाकर फ्राई फ्राई पैन में रख देंगे। इसे हम सुनहरा होने तक के फ्राई कर लेंगे। अब हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए कबाब जो है सुनहरे हो चुके हैं। ये देखिए माशाल्लाह हमारे कबाब जो है सुनहरे रंग के हो गए। अब दूसरी साइड भी हम ऐसे ही करेंगे सुनहरा। कबाब जो है दोनों साइड से सुनहरा हो चुका है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। माशाल्लाह shami kabab बनकर तैयार हो चुके हैं। वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।